नमस्कार साथियो न्यूज के लिक में हम आपका स्वागत करते हैं लीबिया का खयाल आते ही तेल का खयाल आता है अमेरिका का खयाल आता है गदाफी का खयाल आता है लेकिन पिछले आठ सालों से लीबिया के अंदर ग्री युद्ध चला है इसी वी से पर बात करने के लिए क अंतरास्टी फलक पर ऐसा क्या घट रहा है कि लीबिया इसमें सुर्खियों में है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं अंतरास्टे मामलों के हमारे सहयोगी अब्दुल तो अब्दुल लीबिया में पिछले आठ सालों से ग्रेयूद दिछड़ा है और यह सुर्खिया बहुत कम बना लेकिन अभी क्या ऐसा घटा कि वो अंतरास्टे फलक पर है जैसे आपने कहा कि लीबिया में पिछले आठ सालों से ग्रेयूद चल रहा है उस ग्रेयूद में एक बहुत ही इंपोर्टेंट मोड आया जब बारतारी को इस बारतारी को रूस और तुर्की ने म इसको रोकने के लिए एक युद्विराम का प्रस्ताव रखा उस प्रस्ताव को मानते हुए दोनों ही पक्षों ने बारतारी की राज से युद्विराम लागू कर दिया और ऐसा माना जा रहा था कि आज रूसकी राजधानी मौसकों में इसको एक तरीके से आपचारिक र पर अभी एसा क्या हुआ कि युद्विराम की सिती लागू होनी पड़ी दो चीजे हैं उसमें एक पहला चीज ये कि पिछले आठ सालों से जो हो रहा था उसके उलट अभी हाल फिलाल में क्या हुआ कि अंतराश्ट ये ताक्ते खुले आम पहले जो है दोनों सपोर्ट करत जिसको Government of National Accord भी कहते हैं उसको United Nations का recognition है और उसके साथ साथ तुर्की और United States यानि कि सविकतराज अमेरिका का सपोर्ट है लेकिन जो खलिफा आफ्तार की forces हैं जो आप कह सकते हैं कि हमाइन उसके उपर भी बात करना चाहिए हमें कि वो क्या है उसके पीछे का वैदानिक्ता क्या है लेकिन उस सरकार उस बने उस फैक्शन को जो सपोर्ट करने वाली ताकते हैं वह आम तर पर सौधी अरीबिया, UAE, एजिप्ट और ऐसा माना जाता है कि कुछ दूसरी ताकते जैसे रूस उसको सपोर्ट कर रही थे इसी प्रिष्ट भूमी में जो प्रिष्ट भूम अरब वोल्ल में, अरब अरबी देसों में एक अरब स्प्रिंग नाम का अंदोलन हुआ जिसमें आम तोर पे जन्ता ने जो सरकारे थी उन सरकारों के खिलाफ ज्यादाता सरकारे थी गैर लोकतंत्रिक सरकारे थी तो उन सरकारों के खिलाफ आंदोलन छेडा कि हमें लोकतंत ने forcefully दबाने की कोशिश की अमेरिका के नित्रित्तों में नैटो की forces ने उस पर हमला किया और उस हमले में गदाफी मारे गए उसके बाद से एक तरीके से लीबिया में आरा जक्ता के स्थिती पैदा होई क्योंकि लीबिया में बहुत सारे दल हैं और सारे दल चाहत अपने आ आठ सालों से लगातार चल रही है दो हजार चौदा में इनाइटे नेशन्स ने मैं सुनिक्त राज ने यह कोशिश की कि एक सांति समझाता हो उस समझाते के तहत ही जो गवर्मेंट ऑफ नेशनल एकॉड जो लीबिया के राजानी ट्रिपोली में बेस्ट है वो बनी लेकि अगर हम विस्तार में नहीं जा पाएं तो यह कहरें को दोनों में मतभेद हुआ और उस मतभेद के बाद दो सरकारे बनी एक ट्रिपली में है जिसको हम बार बार खेहरें गवर्मेंट ऑफ नेशनल एकॉर्ड है जिसके प्रमुक फयाज अलसराज है और जिसको स्युक्त र के पूर्वी भाग में है वहां पे जो संसत जो चुनी गई थी 2014 में उसकी सरकार है और उस सरकार का समर्थन जह है खलिफा अफ्तार को है इसको सौदिय अरेभिया एजिप्ट युवई और बाकी की ताक्तें समर्थन करती है आज की सितिती यह है कि खलिफा अफ्तार के फो और जो त्रिपोली में जो सरकार है वो बस त्रिपोली में ही सिमट के रह गई है उसके आसपास के सारे चित्र में खलिफा अफ्तार का नियंत्रण है जब यह मामला हुआ कि खलिफा अफ्तार ने पिछले साल कहा कि मैं त्रिपोली को भी अपने नियंत्रण में करूंगा औ है उन्होंने फिर से ऊसकते हैं कि एक नए जोस में इसमी segu ऺिödा उसके बाद से बहुति हृब हो कि सरकार ने पहली राइं तुरकी से पील की वह अपनी सेनाई उनके सुरक्षा के लिए भेजे इस ऐसे बाद से तुरकी की पह्लामेंट ने अप्रूवल दे दिया और उनकी सेना वहाँ पे धीरे-धीरे जाने लगी थी, कि इस बीच में इजिप ने भी कहा कि हम खलिफा अवतार के पक्ष में अपनी सेनाए बेजेंगे, जब यह मामला इसतना कठिन हो गया, तब रूस और तुर्की, जो दूसरे कारणों से अंतरास का प्रस्ताव रखा, यह युद्वराम का प्रस्ताव इस और एक परिप्रेक्ष में हो रहा है कि इसी महीने, जनवरी में, सहुक्त राज ने, इनननी, युएन ने, एक सारे पक्षों के लिए, लिबिया में, जो जितने सारे पक्षों, सबकी एक मीटिंग रखी है जर्मन बनी थी, लेकिन आज की खबर है कि खलिफा अबतार ने उसको अप्चारिक रूप देने से इंकार कर दिया है, बड़े अच्छे ढंक से आपने रूस और तरकी और अंतराश्टिये ताक्तों का किस तरीके से इसमें हस्तक्षेप है, उसे बताया, लेकिन वो जो युद्ध गैरलोगतांतरिक सरकार थी, लेकिन एक चीज था कि उस गैरलोगतांतरिक सरकार में भी जो लीबिया की आर्स थी, वो भुत मजबूत थी, वो सिर्फ लीबिया और जो लीबिया में जो तेल, छुकि दुनिया का ओन वहता सबसे सबदemic तेल उत्पादक देशों से एक है ल उस रिविन्यू का इस्तमाल न सिर्फ लीबिया के आर्थिक विकास के लिए बलकि आसपास के देशों के आर्थिक विकास के लिए भी किया जाता था जब से युद्ध शुरू हुआ है तब से देश की अर्थववस्था बूरी तरीके से चर्मर आ गई है और तेल के ऊपर कितराज अھरका का बेसिकली दखलंदाजी है वो खलिफा आफतार को ऐसा माना जाता है कि पीछे से हांकि फोर्मली वो तरॉस रही को रिकनास करते हैं लेकिन अनबचारिक तौर पे डामप ने हाना कि है safely खलिफा आफतार की forces को समर्थन दिया है पिछले साल अप्रील में जब मैंने आपको कहा कि कैसे offensive हुआ खलिफा अप्तार त्रिपोली पे कभजा करने के लिए जब आगे बढ़े तो बावजूद इसके कि सरकारी तोर पे फयाजल सराज की सरकार को समर्थन करना चाहिए था ट्रंप ने खुले आ खलिफा अप्तार की बढ़ाई की तो मेरा हिसाब से यह जो अंतराश्टी ताकते हैं खासकर के सो जो समराजवादी ताकते हैं और खासकर के अमेरिका जो है वो चाहता है कि ऐसी सरकार बने लिभिया में जो उसके तेल के एक तरीके से हम कहें भूक को या उसकी तेल की उसके प्रभुत्त को बनाए रखने में मदद करें और इसी की लडाई है यह और इसमें आम जनता का क्या इस्किती है किसी को नहीं मला सिर्फ बहुत सारा दूसरा डेटा है लेकिन अगर आप सिर्फ पिछले साल भर का जो डेटा उनाटे ने ने जो पब्लिश किया है वर् भी जादा है मरने वालों की यह तब है जब लीबिया की कुल जनसंख्या सतर लाके आसपास है तो आप कह सकते हैं वो देश जो एक तरीके से किसी जमाने में अफरिका के बहुत सारे देशों के लिए आर्थिक मदद पहुचाता था बहुत सारे लोगों को रोजगार महिया कराता था वो एक तरीके से जैसे जो खाड़ी के देश हैं जहां लोग दुनिया भर से रोजगार प्राप्त कर निकली जाते हैं वैसा ही लीबिया में था उसको पूरी तरीके से तहश नहस्त कर दिया गया है सामराजवादी सक्तियों के दखलन दाजी के से शुक्रिया इस पर हम से बाच्चित करने के लिए तेल की भूख संसाधनों की भूख एक छोटे से देश में ग्रेयुद्ध करवा देती है जो सालों साल चलता है सुक्रिया आप देखते रहिए न्यूस क्लिक